परिचय विश्व के प्रतेक वस्तु में गती होती है। हम चलते हैं, दौडते हैं और साइकिल चलाते हैं। हम पेड़ों से गिरते पत्तों और बांध से बहते हुए पानी को देखते हैं। मोटर गाड़ी और वायुयान यात्रियों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाते हैं। प्रिथ्वी 24 घंटे में एक पार अपनी अक्ष के परिता घोणन करती है। तथा वर्ष में एक पार सूरे की परिक्रमा करती है। सूरे अपनी क्रहु सहित हमारी आकाश गंगा नामक मंदाकनी में विचरन करता है। तथा जो स्वयम भी स्थानिय मंदाकनीों के समुह में गती करती है। उद्देशे। इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। यांत्र की और इसके वर्गी करण को समझना। स्थैतिकी और गतिकी में भीत करना। व्रहमा अवस्था और गती के बीच विभीत करना। सापेक्षिक गती को समझना। गदी के प्रकार समझना, बिंदू द्रवेमान वस्तू और निर्देश दंत्र को परिभाशित करना, पथ लंबाई और विस्थापन के बीच विभेद करना, वेग और चाल में विभेद करना, यांत्र की और इसके वर्गी करण. सभी सजीव वस्तूएं बिना किसी बाहरी सहयता के स्वहता गती करती हैं, जन्दू एक स्थान से दूसरे स्थान तक गती करते हैं, या वे अपने शरीर के विमिन भागों को घुमाते हैं. भौतिकी की शाखा जो भौतिक वस्तूओं की गती का अध्यान करती है उसे यांत्रिकी कहते हैं. यांत्रिकी को मोड़े तौर पर दो रूपों में वर्गी कृत किया गया है. स्थेतिकी और गतिकी. स्थेतिकी एवं गतिकी. स्थेतिकी यांत्रिकी की वो शाखा जो उन वस्तूओं का अध्यान करती है जो व्रामा वस्ता में हैं स्थेतिकी कहलाती है. ये सामय अवस्था में कारे करने वाले बलों के प्रभाव में वस्तूओं की गती का अध्यान है समय एक महत्पूर्ण भूमी का निभाता है गतिकी क्यांत्रिकी की वो शाखा जो गतिशील वस्तूओं और उनकी गती के कारकों का अध्यान करती है उसे गति की कहते हैं, बल गति का कारण होता है, समय इसमें भी एक महतपून भूमी का निभाता है, व्रामा अवस्था एवं गति व्रामा अवस्था, कोई वस्थू यदी समय और अपने परिवेश के सापेक्ष अपने स्थान परिवर्तन नहीं करती, तो इसे व्रामा अवस्था में होना कहते हैं, जब किताब मेश पर पड़ी होती है, या कोई व्यक्ति कुर्सी पर बैठा होता है, तो वो व्रामा अवस तो इसे उसका गती में होना कहते हैं, हवा में उड़ती चुडिया, पानी में तैरता जलियान गती के उधारण हैं, वरामा आवस्था और गती सापेक्षिक होते हैं, एक चलती हुई ट्रेन में बैठा व्यक्ति अपने सहियात्री के सापेक्ष वरामा आवस्था में है, लेक अपने घर में बैठा हुआ एक व्यक्ति व्राम आवस्था में है, किन्तु धर्दी के संदर्भ में दूसरे ग्रहों के सापेक्ष वो गती में है। गती के प्रकार गती तीन प्रकार की होती है। रेखिये गती जब वस्तु एक सीधी रेखा के अनुदिश गती करती हैं। वृत्तिय गति जब वस्तू एक वृत्त के अनुदिश गति करती है तो उसे वृत्तिय गति कहते हैं। दोलन गति एक निश्चित समय अंत्राल में किसी स्थिर बिंदू के आगे पीछे गति करने को दोलन गति कहते हैं। बिंदू द्रवेमान वस्तू कोई भी वस्तू बिंदू द्रवेमान वस्तू होती है यदि गधी के दोरान एक दिये गए समय में ये अपने आमाप से ज्यादा दूरी तै करती है। उधारण प्रित्वी के सूरी के चारों तरफ परिक्रमा, सूरी के पारिता, पत की तुलना में प्रित्वी का वियास बहुत कम है। आता प्रित्वी को बिंदू द्रवेमान वस्तू कहा जा सकता है। निर्देश तंत्र निर्देशांक अक्षूं जानी परस पर समकोन बनाती तीन रेखाएं। उसकी एक अवस्था जो की एक प्रिक्षक यानी मूल बिंदू से संबद्ध हो और जिसके सापेक्ष कोई प्रिक्षक किसी गतिशील वस्तू की इस्तिति, विस्थापन, वेक, तोरण इत्यादी बता सके। इसमें तीन अक्ष एक्स वाई और सेट तथा कण के प्रस्थान बिंदू पर एक केंद्र होता है। एक विमिये, दुई विमिये और त्री विमिये गति। एक विमिये गति। तीन निर्देशांकों में से केवल एक के सापेक्ष गति करना समय के सापेक्ष परिवर्तित हो रही होती है। उधारण सरल रेखा में चल रही कार। दुई विमिये गति। तीन निर्देशांकों में दू के सापेक्ष वस्तु की गति साथ ही वस्तु की स्थिति समय के सापेक्ष परिवर्तित हो रही होती है। उधारण बियर्ड बल पर गती करती बलेट की गेंद, त्रीवी में गती, तीनों निर्देशांकों के सापेक्ष गती, साथी वस्तु की स्थिती समय के सापेक्ष परिवर्तित होती है, उधारण, हवा में उर्ती होई पतन, पत्थ, लंबाई और विस्थापन के बीच, अंतर, संपुन पत्थ, लंबाई और किसी वस्तु द्वारा दिये गए समय में की गई, गती के दौरां तै की गई वास्तवीक्तूरी होती है, ये शूनने नहीं हो सकती, ये एक अधिश राशी होती है, विस्थापन, एक निश्चित दिशा में समान समय में वस्तू की दो स्थितियों के बीच की निउन तमदूरी को विस्थापन कहते हैं, ये शूनने हो सकती है, ये सदिश राशी है, चाल, किसी वस्तू की गती उसके द्वारा तै की गई कुल पथ लंबाई और लिये गई समय के अनुबात के रूप में परिभाशित की जाती है, चाल बराबर पथ, घटा, लंबाई बटे समय अंतराल, ये अधिश राशी है, इसका SI मातरक मीटर प्रतिसकिन है, इसका विमिय सूत्र निम्न है, एक समान चाल और आसमान चाल, एक समान चाल, जब कोई वस्तू समान समय में समान दूरी तै करती है, तो उसकी जाल को एक समान चाल कहते हैं, आसमान चाल, जब कोई वस्तू आसमान समय अंतरालों में समान दूरी तै करती है या आसमान दूरियां समान समय में तै करती है तो उसकी चाल को आसमान चाल कहते हैं औसद चाल और तात खणिक चाल औसद चाल किसी वस्तु द्वारा तैकी गई कुल दूरी और लियगाई कुल समय के अनुपाद को औसचाल कहते हैं औसचाल पराबर संपून पत्थ, लंबाई, बटे, संपून, समयावधी तादक्शनिक चाल समय अंद्राल डेल्टा टी में किसी वस्तू की चाल को तातिक्षणिक चाल कहते हैं वेग और इसके प्रकार वेग किसी वस्तु का वेग वस्तु के विस्थापन और विस्थापन में उसके द्वारा लिये गए समय के अनुपात के रूप में परिभाशित किया जाता है वेग पराबर विस्थापन बटे समयावधी ये एक सदिश राशी है इसका ऐसाई मात्रक मीटर प्रति सकंड है इसका विमिय सूत्र निम्न है एक समान वेक जब कोई वस्तू समान समय में समान दूरी तह करती है तो उसके वेक को एक समान वेक कहते हैं आसमान वेक जब कोई वस्तू आसमान समय अंतरालों में समान दूरी तै करती है या आसमान दूरियां समान समय में तै करती है तो इसे आसमान वेक कहते हैं गती का ग्राफ ये निरूपन दूरी समय ग्राफ दूरी समय ग्राफ से हमें चाल प्राप्र होती है दूरी समयग्राफ की प्रमड़ता से हमें चाल प्रदान करता है 1. यदि दूरी समयग्राफ एक सीधी रेखा है तो चाल एक समान है 2. यदि दूरी समयग्राफ एक वक्र रेखा है तो चाल आसमान है क्या आप जानते हैं? प्रमान्ड में गती को यांत्रिकी के दो प्रत्यक्ष्टा परस्पर विरोधी सिध्धान्तों के समुझ से वर्णित किया जाता है प्रमान्ड की सभी बड़े और ग्याद वस्तूओं की गती जैसे प्रक्षेप, ग्रह, कोशिकाएं और मनुशिका वर्लन क्लासिक यांत्रिकी द्वारा किया जाता है बहुत छोटे पर्मानविक और उप पर्मानविक आकार की वस्तून का वर्लन क्वांटम यांत्री की द्वारा किया जाता है स्वारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संग्शेप में तोहराएं स्थान में परिवर्तन को गती कहते हैं दूरी के सापेक्ष गती को चाहल कहते हैं और विस्थापन के सापेक्ष गती को वेक कहते हैं गती, सतत या परिवर्तनिय वेक के अनुरूप क्रमशा एक समान या आसमान हो सकती है दूरी या विस्थापन के परिवर्तन किदर हमेशा क्रमशा, चाल या वेक प्रदान करती है